दोस्तों जैसे ये वाइट बोर्ड है आपको दिख रहा होगा और आपके स्क्रीन पर ये देखिए प्रश्न भी दिख रहा होगा, ठीक है। प्रश्न है कि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात पाँच, तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात कीजिए। बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों, ये आपने प्रश्न देख लिया, ठीक है। अब इसको कैसे हल करना है ये आपको हम बताने वाले हैं। तो सिंपली आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पर आपको लिखना होगा ए अनुपात बी बराबर आपका जो दिया है, क्या दिया है, दो अनुपात तीन। इसके बाद दोस्तों आपका क्या दिया है, बी अनुपात सी, तो आपको लिखना होगा बी अनुपात सी। तो बी अनुपात सी बराबर कितना दिया है, चार अनुपात पाँच, इसको लिख लेना है, ठीक है। सिंपली अब यहाँ पर आप देखिए बहुत ही आसान है दोस्तों, बिल्कुल आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सिंपली बहुत ही अच्छे से, ठीक है, आपको ये दो जो लिखा है, दो का गुणा इस चार में करना है और यहाँ पर ये जो तीन है इस तीन का गुणा इस चार में करना है और इस पाँच का गुणा इसमें करना। अभी देखिए आ जाएगा। यहाँ पर एक सेकंड का काम है, ए अनुपाते बी अनुपाते सी बराबर आपका आ चुका है। सबसे पहले हमने क्या किया है, दो का गुणा चार में किया है, तो चार दो चौका आठ हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अनुपात लगा लीजिए। इसके बाद दूसरे स्टेप पे हमने क्या कहा, तीन गुणे चार कर लीजिए, यानी कि तीन चौक बारह। तीसरे स्टेप पे हमने क्या कहा कि पाँच गुणे तीन कर लीजिए। देखिए हमने तीर लगाया है यहाँ पर, आप देख सकते हैं तीन का, ठीक है, चार में किया। सबसे पहले दो गुणे चार करना है। दूसरे स्टेप पे आपको क्या करना है, तीन गुणे चार करना है और तीसरे स्टेप के लिए यानी कि सी के लिए आपको पाँच गुणे तीन कर लेना है, ठीक है। तो यानी कि पाँच तिहाई पंद्रह, यहाँ पर अनुपात लिखना है, यहाँ पर पंद्रह। ये आपका आंसर आ गया। ये आपका पहला मेथड है दोस्तों, ठीक है। दूसरा मेथड कैसे होगा वो हम आपको बताने वाले हैं। दूसरा मेथड और भी आसान है। सिंपली आपसे जैसे पूछा था, मान आपको पता ही क्या क्या दिया है, ए अनुपाते बी बराबर यहाँ पर देख सकते हैं दो अनुपाते तीन है, बी अनुपाते सी बराबर आपका चार अनुपाते पाँच है। अब ये पहला मेथड हो गया। दूसरा मेथड आप देखिए और भी आसान है बिल्कुल। अभी मैं फिर से बताऊंगा, ये बहुत छोटे से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, बट आपको अच्छे से आ जाएगा। जैसे आपको पूछा है ए अनुपाते बी अनुपाते सी का मान पूछा है, तो सिंपली क्या करना है, अब यहाँ पर ए अनुपाते बी बराबर कितना आपका दिया है दोस्तों, दो अनुपाते तीन, इसको लिख लेना है। इसके बाद आपका फिर क्या दिया है, चार अनुपाते पाँच, बी का मान बी के नीचे लिख लेना है, चार अनुपाते पाँच। अब यहाँ पर देखिए जो ये बी वाली वैल्यू है तीन और चार, ठीक है, इस दोनों मान को आपको बराबर कर लेना है। तो बराबर करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ पर सिंपली इसको ऐसे कर दीजिए, इसको ऐसे, और इसमें गुणे कर दीजिए चार और इसमें गुणे कर दीजिए तीन। अब देखिए यहाँ जब ये चार से इस तीन में गुणा करेंगे आप तो तीन चौक बारह हो जाएगा, और इसका जब चार से इसमें करेंगे तो ये भी बारह हो जाएगा, यानी कि बी की जो वैल्यू है मान है वो बारह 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 हो जाएगी। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखिए, देखिए, ठीक है, चार से गुणा कराइए, क्या हो जाएगा। सबसे पहले चार से आप यहाँ दो में गुणा कराएंगे, ठीक है, तो हो जाएगा कितना, चार दूना आठ, अनुपात लगाइए, ठीक है। अब इस चार का इसमें गुणा करिए, यानी कि चार तीन बारह, फिर से आपको अनुपात लगाना है और यहाँ पर देखिए तीन चौक बारह, इस मान को हमने बराबर कर दिया है, दोनों का मान बराबर ही आ रहा ना, चार तीन बारह और तीन चौक बारह, तो यानी कि आपको एक ही मान लिखना, दोनों नहीं लिखना है। इसके बाद अनुपात लगाइए, आगे बढ़िए, अनुपात लगा है और इस तीन का इस पाँच में गुणा करा दीजिए, यानी कि तीन पचे पंद्रह। ये आपकी वैल्यू आ जा रही दोस्तों कितने की, ए अनुपाते बी अनुपाते सी की, ठीक है। तो कितना आसान है, आप देख सकते हैं, ये आपका प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा है, ठीक है। ऐसे बड़े ही आसानी से आप हल कर सकते हैं कोई भी। आगे की और वीडियो देखने के लिए और आपका जो होता है जैसे A B C D E तक, ठीक है, पांच अंकों तक, यानी कि ई तक आप अनुपात कैसे निकालेंगे, ये सारी चीज़ हम आपको अगली वीडियो में बताने वाले हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो या फिर कहीं पर आपको कमी दिखी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और कोई दिक्कत हो तो, तो भी आप पूछना, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना अच्छे से आसानी से मैथ पढ़ने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो बस आज के लिए इतना ही, नमस्कार।